दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे, अगर आप भी WhatsApp अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं और इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपके सामने आ रहा है, यानी कि आपके नंबर पर ओटीपी वेरिफिकेशन कोड नहीं आ रहा है, तो आप उसका सॉल्यूशन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ बताया हूं। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से इस तरह का प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम एक नंबर से यहाँ पर बना रहे हो WhatsApp अकाउंट, लेकिन WhatsApp अकाउंट नहीं बन रहा और यहाँ did not receive code का ऑप्शन आ जा रहा है। और जैसे इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल मी का ऑप्शन है, उसके ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सात घंटा के लिए इस एस एम एस को ब्लॉक कर दिया गया है। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपके सामने भी आ जाता है, आप उसका सोल्यूशन कैसे कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताया हूँ। तो वीडियो में आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए चलिए वीडियो कंटिन्यू कर लेते हैं। लेकिन वीडियो कंटिन्यू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए लगातार इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो लेकर के आते रहते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपना WhatsApp ओपन करना और WhatsApp ओपन करने के बाद अगर इस तरह का इंटरफेस आ रहा है तो सबसे पहले आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो दोस्तों स्क्रीनशॉट जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हम क्लिक कर लिए हैं, लेकिन आपको स्क्रीनशॉट क्यों लेना है चलिए हम आगे वीडियो में एक्सप्लेन करके बता देंगे। अब आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद आपको हेल्प का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको हेल्प पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही हेल्प पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको सबसे नीचे आना है, this does not answer my question. अब आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्क्राइब your problem, आपका जो समस्या उस समस्या का आपको यहाँ पर डिस्क्राइब यानी मैसेज लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीनशॉट अभी हम आपको बोले थे लेने के लिए, उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पर शेयर करना है। तो चलिए यहाँ पर हम कुछ मैसेज लिखे हुए हैं, उस मैसेज को यहाँ पर हम पेस्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हम मैसेज पहले से ही लिखे हुए थे, तो इसे यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। दोस्तों लिखे है WhatsApp team, I can not find my WhatsApp verification code, so you help me in this, thank you so much. इस तरह का आपको मैसेज लिख लेना है। तो दोस्तों वैसे हम डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए, वहाँ से आप कॉपी करके यहाँ पर लिख सकते हैं। अब आपको अपना स्क्रीनशॉट शेयर करना है। स्क्रीनशॉट शेयर करने के लिए प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको अपने गैलरी में चले जाना है। गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ पर अपना स्क्रीनशॉट यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद अब आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना और जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। हेल्प सेंटर में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारी समस्याएं यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आपको यहाँ पर कोई एक सिलेक्ट कर लेना, तो आपको सबसे ऊपर वाला सिलेक्ट करना है, receive verification code without request. अब आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस फिर से आपके सामने आ जाता है।
अब आपको इसे पीछे की तरफ स्क्रॉल कर लेना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं येस, अब आपको येस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही येस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं thank you for your feedback और इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको इस यहाँ से बैक हो जाना और बैक होने के बाद यहाँ पर आपको फिर से WhatsApp पर इस तरीक़ा से दो तीन सेकंड तक क्लिक करना और क्लिक करने के बाद आपको ऐप इन्फो पर क्लिक कर देना है। और जैसे ऐप इन्फो पर क्लिक करते क्लिक करने के बाद अब आपको स्टोरेज यूजेज पर क्लिक करना है और जैसे ही स्टोरेज यूजेज पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ से क्लियर डेटा कर देना है। तो चलिए यहाँ क्लियर डेटा करके ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद आपको फिर से बैक होना और बैक होने के बाद अब आपको फिर से अपना WhatsApp ओपन कर लेना है। तो चलिए यहाँ हम WhatsApp ओपन कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हम WhatsApp ओपन कर लिए हैं। WhatsApp ओपन करने के बाद नेक्स्ट टाइम आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना और लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आपको अपना मोबाइल नंबर दे करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो दोस्तों अगर आपको WhatsApp पर अकाउंट क्रिएट करने नहीं आता है तो इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और अगर ये वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीख मिला तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी कुछ हेल्प हो सके। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स, जय हिंद।